Hello everyone, very warm welcome to all of you on the uh, platform of Agriculture and GK Knowledge for All. मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त शिवांगी। इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक जो FCI exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है, जो है rti act 2005। इसके बारे में इस सेशन में आज हम सीखेंगे, जानेंगे कि क्या है एक्ट, कैसा है। ठीक है, तो चलते हैं, शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। लेकिन उसके पहले हम आपको बता दें कि Agriculture and GK लेकर आए हैं एक बहुत ही स्पेशल कोर्स जो FCI AGM और टेक्निकल के लिए। इसमें आपको मिलते हैं complete notes, video lecture, PDFs and जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हैं वो सारे ही आपको इसमें मिलेंगे सिर्फ ट्रिपल नाइन में। तो मेक श्योर अगर आप अपनी तैयारी को बूस्ट करना चाहते हैं तो आप इस कोर्स को ज़रूर से ज़रूर परचेज करें। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा और कोई भी अपना सजेशन हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना session. In today session our first thing that is in our screen, that is Right to Information Act 2005। So सबसे पहले तो ये चीज़ आती है दिमाग में कि right to information act क्या है, कब आया था ये। तो इसको चलिए वन बाय वन हम देखते हैं और जानते हैं कि क्या है ये, कब ये आया था ये एक्ट। तो ये जो एक्ट है हमारा, जिसे हम बोलते हैं right to information और आर, आरटीआई भी इसे बोलते हैं। तो ये जो है इनेक्ट हुआ था कभी, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ये इनेक्ट हुआ था। और कब हुआ था ये इनेक्ट? ये हुआ था हमारा फिफ्टीन ऑफ जून 2005 को। फिफ्टीन ऑफ जून 2005 को ये इनेक्ट हुआ था। और इसकी असेंट जो हुई थी वो हुई थी आपकी 22 जून 2005 को। और ये इफेक्ट में कभी आया था? ये इफेक्ट में आया था आपका 12 अक्टूबर 2005 को। तो ये तीनों ही डेट जो हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी। एक बेसिक स्टेट का पोर्शन है, स्टैटिक gk का पार्ट हो सकता है, ये पूछ सकते हैं आपसे कि इनएक्ट कब हुआ था और जो है फोर्स में कभी आया था, कब से लागू हुआ था। तो ये सारी चीज़ें इसमें कर सकते हैं। बाकी अगर बात करें तो पहले जब ये एक्ट बना था, जब 2005 में ये एक्ट जब बना था, उस टाइम पे जम्मू और एंड कश्मीर में ये एक्ट जो है वो लागू नहीं होता था। ठीक है, जम्मू और कश्मीर वाले एरिया में ये एक्ट लागू नहीं होता था। बट 2019 में जब ये अमेंडमेंट आया, आरटीआई का अमेंडमेंट आया, और जब भी, अ, 2019 में आपको प-, याद होगा तो फिफ्थ अगस्त 2019 को आरटी, आर्टिकल जो 370 है वो रिवोक्ड हुआ था। उसके बाद से ये जो है पूरे होल ऑफ इंडिया में जो आरटीआई है ये हमारा एक तरह से लागू होता है। जम्मू और कश्मीर में भी पहले नहीं होता था, लेकिन जब ये रिमूवल हो गया 370 का अगस्त 15 2019 को, तो तब से वहाँ पे भी ये लागू होता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट टर्म है याद करने का कि कब हुआ था 370, अ, रिवोक्ड का बिल पास कब हुआ था, तो वह हुआ था हमारा अगस्त फिफ्थ 2019 को। तो ये एक एक्स्ट्रा फैक्ट है जिसको आप याद रख सकते हैं, ठीक है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं। मेन सबसे बड़ी चीज़ होती है कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या था। ये जो चीज़ें दिमाग में आती है कि ये एक्ट आखिर बनाया किस लिए गया था, तो मेन ऑब्जेक्टिव जिस चीज़ को दिमाग में रख के बनाया गया था वो थी हमारी दो चीज़ें। बेसिकली एक था हमारा कि एक लीगल फ्रेमवर्क को प्रोवाइड कराना सिटीजन को, ठीक है, उनको एक तरीके का डेमोक्रेटिक राइट देना जिससे वो इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर पाएँ, ठीक है, जो पब्लिक अथॉरिटी के कंट्रोल में है और जो उनको जानना ज़रूरी हो, ठीक है। कोई भी इंफॉर्मेशन है जो पब्लिक अथॉरिटी के अंदर है और वो नेसेसिटी है, ठीक है, उसको ये समझा गया कि ये जानकारी जो है अगर हम जब चाहें तो हम ले सकते हैं। तो ऐसी नॉलेज के लिए एक बेहतर और एक जो है इजी प्लेटफॉर्म जो है वो आरटीआई बन के आया, ठीक है। इसके थ्रू जो है इस चीज़ को काफ़ी स्मूथली देने के लिए और एक डेमोक्रेटिक राइट देने के लिए कि जो इन्फॉर्मेशन हो कि पब्लिक अथॉरिटीज़ क्या कर रही हैं उसके बारे में, आ, हमारे लिए क्या पॉलिसीज हैं उनके बारे में एक बेहतर जानकारी आप इसके थ्रू प्राप्त कर सकते हैं। पहला ऑब्जेक्टिव तो ये था उसका। दूसरा था कि जो ट्रांसपेरेंसी को प्रमोट करना, जब भी हम किसी चीज़ के बारे में जानेंगे, ठीक है, तो उससे जो है हमारी ट्रांसपेरेंसी जो है वो क्या होती है, प्रमोट होती है, बेहतर बनेगा क्योंकि हमें पारदर्शिता आती है कि क्या काम हो रहा है एग्जैक्टली हमें उस तरीके से उस बारे में पता रहता है। तो बेसिकली जो to promote transparency and accountability in the functioning of every public authority, जितनी भी पब्लिक अथॉरिटी हैं उनको ट्रांसपेरेंसी को प्रमोट करने के लिए और उनकी अकाउंटेबिलिटी को प्रमोट करने के लिए जो मेजर इसके दो ऑब्जेक्टिव थे जिसके अंडर इसको लाया गया था। तो ये तो हो गया इसके ऑब्जेक्टिव के बाद। लेकिन उसके पहले जान लेते हैं कि आरटीआई जो एक्ट है वो हमारा ये, अ, किसने लाया था, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है, ये प्रोवाइड किया गया था, जिसमें, अ, जो है right to information जो सिटीजन, ठीक था, right to information for citizen को रिप्लेस करके जो हमारा फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट था इसके पहले 2002 फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन करके एक एक्ट था 2002 में था वो, उसको जो है रिप्लेस करके हमारा क्या आया, ये right to information जो, अ, सिटीजन के लिए, जिससे वो इजीली जो है, अ, जो पब्लिक अथॉरिटीज़ की नॉलेज है, अ, उससे ज़रूरी इंफॉर्मेशन है उसको वो इजीली असेस कर पाए। इस प्रोविज़न के जो है इस एक्ट में जो प्रोविज़न है उसमें कोई भी सिटीजन हो जो इंडिया का, वो रिक्वेस्ट कर सकता है इंफॉर्मेशन के लिए पब्लिक अथॉरिटी को, ठीक है। पब्लिक अथॉरिटी एक गवर्नमेंट बॉडी होती है बेसिकली स्टेट के लिए, ठीक है। तो और उसको क्या है, वो इमीडिएट रिप्लाई के लिए भी बाध्य होती है। कब तक, मतलब जो लिमिट है वो थर्टी डेज की लिमिट है, इसके विदिन उसको रिप्लाई देना ही होता है। तो ये जो एक्ट है, और ये पहली चीज़, और दूसरी चीज़ ये हुई कि जो एक्ट है ये जो है एवरी जो जितनी भी पब्लिक अथॉरिटी है उनको जो है ये देता है कि वो कंप्यूटराइज करें अपने डेटा को, उनके जितने भी रिकॉर्ड हैं उनको वो कंप्यूटराइज करें, जिससे उनका जो है वाइड डिसेमिनेशन हो सके, ठीक है। और उनकी जो लाइक हर डेटा को एक पर्टिकुलर कैटेगरी के हिसाब से डिवाइड करें कि जो सिटीजन है जिनकी नीड है, ठीक है, वो मिनिमम रिसोर्सेज का यूज़ करके, ठीक है, इंफॉर्मेशन को जो है फॉर्मली असेस कर पाएँ। तो बेसिकली जो है आरटीआई हमारा ओवरऑल इस चीज़ के बारे में है। फिर आगे देखते हैं इसमें क्या-क्या और चीज़ें हो सकती हैं हमारे जो है बेनिफिट के लिए, ठीक है। तो सबसे बड़ी चीज़ होती है कि इन्फॉर्मेशन क्या है, what does information mean. Information में से क्या-क्या ऐसे इन्फॉर्मेशन है जो हम ले सकते हैं और उस इन्फॉर्मेशन का मतलब क्या है। तो information means any material in any form including record, documents, memos, opinions and advice, press release, circular, order, log book या फिर contact, contact report, paper sample etcetera. ये जितने भी हमारे सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है, लाइक रिकॉर्ड से जो हमें मिल सकता है, ठीक है, किसी चीज़ का पर्टिकुलर डेटा है, देन डॉक्यूमेंट जो है, ओपिनियन एंड एडवाइजेस भी हैं, ये भी एक तरीके की हमारी इंफॉर्मेशन होती हैं। जो प्रेस रिलीज होता है ये भी हमारा एक तरीके का इंफॉर्मेशन होता है। लॉग बुक, सर्कुलर, ये सारे जो है हमारे इंफॉर्मेशन की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। इनके इन ये सारे जो है हमारे इंफॉर्मेशन के टाइप्स हैं। इसके थ्रू हम किसी भी थ्रू हमें किसी चीज़ का रिकॉर्ड चाहिए वो हमें रिकॉर्ड के थ्रू मिल सकता है, डॉक्यूमेंटेशन के थ्रू मिल सकता है, कुछ एडवाइस के थ्रू मिल सकता है, कुछ सर्कुलर के थ्रू मिल सकता है, कुछ बुक्स। तो ये सारे जो हैं हमारे सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है और information means included all these things, okay. Then क्या है, यहाँ पे हमारे कुछ जो हैं बेसिकली कुछ तो ऐसे हैं कि जो हमारे उसमें आ, सबसे बड़ी समझने की ये चीज़ है कि क्या चीज़ें हमारी इंफॉर्मेशन किस चीज़ की हम ले सकते हैं और किस चीज़ की इंफॉर्मेशन जो है वो हम नहीं ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन उसके पहले सबसे ये जानना ज़रूरी है कि एक बार ही हम इसको और रिवाइज कर लें कि बेसिकली नीड क्यों थी rti act की। तो जैसे कि मैंने पहले बताया आपको कि ओपननेस को प्रमोट करने के लिए, ट्रांसपेरेंसी को प्रमोट करने के लिए जो इसके दो मेजर ऑब्जेक्टिव थे, ठीक है, अकाउंटेबिलिटी को जितने भी हैं पब्लिक अथॉरिटी, और जो मेन चीज़ था कि करप्शन को रिड्यूस करने के लिए। कोई चीज़ अगर किसी, सपोज करिए अगर किसी आ, कोई एक आपको किसी एक चीज़ का लाभ मिल रहा है, ठीक है, कुछ ऐसी स्कीम आई गवर्नमेंट की जिसके थ्रू आपको उस पर्टिकुलर स्कीम के तहत आपको कुछ आ, हो सकता है कि हेल्थ से रिलेटेड कुछ बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, हो सकता है एजुकेशन से रिलेटेड कुछ बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। तो और अगर आपको कहीं ये लगता है कि इसमें तो कुछ तो लोचा है, तो आप जो है इंफॉर्मेशन उससे रिलेटेड कलेक्ट कर सकते हैं कि ये अगर हमारा ये प्रॉपर नहीं आ रहा है तो क्यों नहीं आ रहा और इसमें एग्जैक्टली क्या क्या प्रोविजंस हैं, ठीक है। उससे क्या होता है कि हम एग्जैक्टली जान पाते हैं कि हमारे राइट्स क्या हैं और एक्चुअली में इस एक्ट या फिर इस ये जो हमारा हमारे लिए कुछ रेगुलेशन कुछ भी जो भी स्कीम लाई गई हैं उनका एक्चुअल मीनिंग क्या है, तो हम उस चीज़ को समझ पाते हैं। फिर हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि हमारे साथ जो सही हो रहा है वो सही है या फिर हमारे साथ कुछ गलत हो रहा है, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि जब भी आप आ, सबसे बड़ी चीज़ होती है कि एजुकेशन मस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, जब एजुकेशन रहेगी इवन आपकी लॉजिकल रीजनिंग, तो आप बहुत सी चीज़ों से बच सकते हैं। तो रिड्यूस करप्शन दैट मीन्स कि जब भी आपके पास इंफॉर्मेशन रहेगी, प्रॉपर इंफॉर्मेशन हर चीज़ की रहेगी, तो जाहिर सी बात है करप्शन होने के चांसेस क्या होंगे, कम होंगे। देन क्या है, आ, हो सकता है कि दूसरी सबसे बड़ी चीज़ कि आ, जो ब्रिजिंग गैप होता है लाइक बिटवीन प्रोवाइडर और रिसिपिएंट के बिटवीन अगर हम बात करें पब्लिक सर्विसेज को देने के लिए, तो उसको भी क्या करेगा ये रिड्यूस करता है कुछ हद तक। और सिटीजन जो है, जो सिटीजन है हमारा क्या है, हम एक डेमोक्रेटिक स्टेट हैं, ठीक है। तो हमारा क्या है कि सिटीजन जो है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे जो है गवर्नमेंट मेकिंग से लेके, तो उनको जो है एक मतलब पार्ट बनाना डिसीजन मेकिंग का, ठीक है, make citizen a part of decision making, और जो एडमिनिस्ट्रेटिव है उसको रिस्पॉन्सिव बनाना, ठीक है। इन सारी चीज़ों के लिए क्या थी, हमें एक ऐसे एक्ट की, एक ऐसे लॉ की ज़रूरत थी जो हमें ये सारे सिटीजन को जो है ऐसे राइट्स दे पाए जिससे वो क्या कर सके, अपने जो उनके राइट्स हैं, ठीक है, जो उनको इंफॉर्मेशन नीडेड है, जो उनके लिए ज़रूरी है, उसको वो असेस कर पाए, ठीक है। इसमें जो हमारा एग्जाम्पशन है कि क्या-क्या चीज़ें जो है हम नहीं ले सकते हैं इसमें इंफॉर्मेशन के थ्रू, कि तो उसमें क्या है कि जो इंफॉर्मेशन हमारे क्या है, हमारे इंडिया की सोवेरेनिटी से रिलेटेड हो, उसकी इंटीग्रिटी से रिलेटेड हो, यानी कि उस इंफॉर्मेशन को हम नहीं एसेस कर सकते जिससे आ, मतलब सोवेरेनिटी और इंटीग्रिटी पे कुछ इफेक्ट पड़े, ऐसे इंफॉर्मेशन को हम नहीं एसेस कर सकते। दूसरा, जो इंफॉर्मेशन कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन भी होती है जिसको कोर्ट प्रिवेंट की रहती है, तो उस इंफॉर्मेशन को भी इस, इस एक्ट के उसमें नहीं रखा गया है, उसको एग्जेम्प्टेड किया गया है, ये सारी इंफॉर्मेशन हम नहीं ले सकते। दूसरा, जो प्रिविलेज ऑफ पार्लियामेंट है उनकी ब्रीच को, ठीक है, जो कुछ ट्रेड सीक्रेट होते हैं, जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज होती हैं, लाइक पेटेंट वगैरह, इसके बारे में आप आरटीआई के थ्रू इंफॉर्मेशन नहीं ले सकते, क्योंकि उनके एक अपने पर्टिकुलर दायरे होते हैं, उनका रूल रेगुलेशन अलग होता है। यहाँ पे आप सिर्फ उन चीज़ों के बारे में जान सकते हैं जिससे जो है दूसरे की प्राइवेसी, ठीक है, जो उसकी बिल्कुल प्राइवेसी की चीज़ हो, और जो है हमारे देश का जो भी डिफेंस सिस्टम है, जो भी सॉवरेनिटी है, ये सारी चीज़ों पे कोई जो है निगेटिव इम्पैक्ट ना पड़े, ऐसी चीज़ों की इंफॉर्मेशन जो है वो आप एसेस कर सकते हैं। बाकी ऐसी चीज़ें जो, जो इन्फॉर्मेशन बाहर जाके वो निगेटिवली इम्पैक्ट कर सकती हैं, उस, उस इंफॉर्मेशन को असेस करने का राइट इसमें नहीं है। इन सारी इंफॉर्मेशन को इससे एग्जेम्प्टेड रखा गया है। उसमें अगर हम और देखें तो जो इन्फॉर्मेशन जो फॉरेन गवर्नमेंट से रिसीव होती है उस इंफॉर्मेशन को भी हम इसमें इंक्लूड नहीं करते, ठीक है। किसी की लाइफ, किसी के फिजिकल सेफ्टी से रिलेटेड, किसी की लाइफ से रिलेटेड जो है बिल्कुल प्राइवेट चीज़ें वो हम नहीं डिस्क्लोज करते हैं, उसको हमने बाहर रखा हुआ एग्जेम्पशन, एग्जेम्पशन, एग्जेम्प्टेड लॉ इंफॉर्मेशन है ये सारी इस लॉ से, ठीक है। तो ये सारे कुछ हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे समझना चाहें कि कैसे इंफॉर्मेशन, तो जैसे हमारे आईबी की कुछ इंफॉर्मेशन हुई, ठीक है, रॉ की कुछ इन्फॉर्मेशन हुई, कुछ कैबिनेट सेक्रेटरीट हैं उनकी इन्फॉर्मेशन हुई, ये सारे जो ऑर्गेनाइजेशन है इनकी इन्फॉर्मेशन को इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है। फिर जो हमारे आ, हो सकते हैं नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, ये जो है इस इंफॉर्मेशन के अंदर आ, नहीं आता है। Then B S F, C R P F, I T B P, C I S F, N S G, ये जितने भी हमारे हैं, और even avian research centre, special frontier force, ये सारे हमारे, और जितनी भी हमारी फोर्सेस हैं लाइक असम राइफल्स हो गया, स्पेशल सर्विस ब्यूरो हो गए, स्पेशल ब्रांच अंडमान निकोबार का क्राइम ब्रांच जो है नगर दादर नगर हवेली, और स्पेशल ब्रांच जो है लक्षद्वीप पुलिस का, ये सारा जो है इसके अंदर नहीं आता है, ठीक है। तो अब अभी एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझ में आया होगा कि क्या क्या चीज़ें जो हैं मतलब इससे अलग रखी गई हैं। लाइक जितने भी हमारी फोर्सेस हैं, जितनी भी फोर्सेस हैं, आर्म फोर्सेस उनको, पैरामिलिट्री फोर्सेस उनको, और कुछ हमारे जो स्पेसिफिक रिसर्च सेंटर हैं जो हमारे कंट्री के लिए, उनकी सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उनको भी जो है इस एक्ट से बाहर रखा गया है, उनकी इंफॉर्मेशन को हम असेस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और आरटीआई जो एक्ट है हमारा वो कब आया था, जैसे कि हमने पहले बताया कि ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर 2005 को आया था। और ये कितने स्टेट को कवर करता है, ये सारे स्टेट को कवर करता है। जब ये आया था तो उस टाइम पे क्या जम्मू कश्मीर को नहीं जो है कवर करता था। और ये जो कवर करता है जितने स्टेट को, ये जो है सेक्शन टू एच के अंदर इस चीज़ को लाते हैं। जो सेक्शन टू एच है हमारा, उसमें जो है इसके कवरेज की बात की गई है कि किस किस जो है आ, किसको किसको कवर करेगा। देन जो इसके नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जो डायरेक्टली फाइनेंस करते हैं या फिर इनडायरेक्टली फंडिंग करते हैं, गवर्नमेंट को, उनके लिए जो इन्फॉर्मेशन का इशू है वो किसमें, वो सेक्शन टू ई के अंदर दिया गया है। ये सारी चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट नहीं थी, इस वजह से मैंने इसको स्लाइड में इंक्लूड नहीं किया है, बट मुझे लगा एडिशनल है तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। बेसिकली वैसे इतना घुस के उसमें पूछने वाला तो है नहीं, क्योंकि ये इतना ज़्यादा मेजर टॉपिक तो है नहीं, एक छोटा सा टॉपिक है, तो इसमें हम बस उतनी ही चीज़ें पढ़ेंगे जो हमारे इन्फॉर्मेशन के लिए, बट हमको जहाँ पे लगेगा कि कुछ एडिशनल आपको हम नॉलेज दे सकते हैं तो वो हम कर लेंगे, ठीक है, उसको हम बीच बीच में आपको ऐसे बताते रहेंगे। देन क्या है कि इसमें आगे चलते हैं। इसमें जो प्रोसीजर होता है हमारा, कैसे हम इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकते हैं, तो उसके लिए बेसिकली क्या होता है कि हमें एक सिंपल जो है अप्लाई करना होता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक मीन्स मतलब उसमें लैंग्वेज का क्या है कि इंग्लिश लैंग्वेज हो सकती है, हिंदी हो सकती है, या फिर कोई भी ऑफिशियल लैंग्वेज जो उस एरिया की हो, उसमें जो है आप एक रिटर्न एप्लीकेशन जो है फाइल करते हैं, ठीक है। आ, और रीजन भी उसमें देना होता है कि किस लिए आपको ये इन्फॉर्मेशन चाहिए, ठीक है। ये दोनों चीज़ें मेंशन करने के बाद आप जो है फीस पे करते हैं। बेसिकली जो एप्लीकेशन की फ़ी होती है वो अबाउट टेन रुपीज़ होती है, ठीक है। अगर आप कुछ इलेक्ट्रॉनिक लाइक सीडी वगैरह के थ्रू कुछ मतलब अगर कुछ इलेक्ट्रिक गैजेट का यूज़ करके कुछ करते हैं तो उसका कुछ दो रुपये पर ऐसे कुछ चार्ज होता है, उसके एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं। और जो हमारे पॉवर्टी लाइन से नीचे के पीपल हैं उनके लिए ये भी चार्जेस नहीं होते, उनके लिए भी ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो है होता है, ठीक है। देन अगर इसके टाइम लिमिट की बात कर लें कि टाइम लिमिट क्या क्या है इन्फॉर्मेशन को गेट करने की, तो जो इसके लिए टाइम लिमिट दिया हुआ है वो है कि थर्टी डेज जो एप्लीकेशन आपने फाइल किया, ठीक है, पीआईओ जो होता है वो एक पब्लिक जो है एनालिस्ट होता है, पब्लिक अथॉरिटी होता है, ठीक है। तो वो जो है सारी इन्फॉर्मेशन पहले मतलब एप्लीकेशन उसके पास जाता है, वो वहाँ से जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है कि वो आपको इन्फॉर्मेशन दे, ठीक है। पब्लिक अथॉरिटी किससे मीन होता है कि कोई भी अथॉरिटी और बॉडी इंस्टीट्यूशन जो इस्टेब्लिश किए गए हों कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू, ठीक है। पब्लिक अथॉरिटी का मीन्स कि लाइक कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू बना है, ठीक है, कोई भी ऐसा लॉ जो पार्लियामेंट के थ्रू बना है, कोई भी ऐसा लॉ जो स्टेट लेजिस्लेटर के थ्रू बना है, और कोई भी ऐसा नोटिफिकेशन ऑर्डर जो इशू किया गया है उसको बनाने के लिए अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के थ्रू, ये सारे हमारे पब्लिक अथॉरिटी में आते हैं, ठीक है। पब्लिक और पब्लिक अथॉरिटी से इन द सेंस आप ऐसे कह सकते हैं गवर्नमेंट बॉडीज, ठीक है। कुछ केसेस में ऐसा भी होता है कि कुछ हमें ऐसे सीम होती है कि हाँ ये प्राइवेट है, बट उसमें कुछ फंडिंग जो है हमारे गवर्नमेंट की भी होती है, अगर उसके से जो है शेयर जो है सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा है तो वो भी हमारे जो है पब्लिक अथॉरिटी के अंदर आती है और उसकी इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई पब्लिक अथॉरिटी की बात। देन क्या है कि थर्टी फाइव डेज ठीक है। असिस्टेंट पीआईओ के वहाँ से आप 35 डेज के अंदर जो है इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, इतना लिमिट होता है। और अगर कोई बहुत ही ज़्यादा ऐसे मैटर है, ठीक है, जिसमें किसी की लाइफ और लिबर्टी से थ्रू कुछ ऐसा मैटर है, तो उस जिसमें बहुत इमरजेंसी का लगे कि हाँ अभी देना ही है, तो वो 48 आवर्स का होता है, ठीक है। इतने लिमिट में जो है आपको इंफॉर्मेशन मिल जाती है, ठीक है। तो ये तो हो गए हमारे उसकी बात। इसमें से अगर कुछ एक्स्ट्रा और है तो हम उसको जान सकते हैं। लाइक अगर बात की जाए कि हमने प्रोसीजर भी देख लिया, हमने टाइम लिमिट भी देख ली कि क्या-क्या है, फीस, फीस क्या लगती है ये भी हमने देख लिया। अ, इन और क्या हो सकता है इसमें, अ, एक तो वो होता है कि अपील का होता है कि इसमें पहली अपील जो है, अ, वो हम कहाँ कर सकते हैं। तो पहली अपील जो होती है वो सीनियर ऑफ डिपार्टमेंट को होती है और दी-, दूसरी अपील जो होती है वो इंफॉर्मेशन कमीशन को होती है, ठीक है। पहले तो जो अपील की जाती है, आप पहले जो अपील करेंगे ना तो वो जो पब्लिक अथॉरिटी का जो मतलब सीनियर डिपार्ट मतलब होगा ना डिपार्टमेंट का सीनियर, उसके थ्रू अगर वहाँ से नहीं मिलती है तो सेकेंड अपील जो होती है वो सीधे जो इंफॉर्मेशन कमीशन होता है ना वहाँ से हो जाती है और वहाँ से जो है आपको मिल सकता है। तो इसमें सेंट्रल जो इंफॉर्मेशन कमीशन बेसिकली एक टर्म आता है सीआईसी करके, ठीक है। ये हो सकता है कि पूछ ले, वैसे क्वेश्चन में मैंने इसको ऐड किया हुआ है क्योंकि इसमें इतना ज़्यादा डिटेल में जाने की कुछ ज़रूरत थी नहीं। तो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन जो है ना वो एक ऑटोनॉमस बॉडी है जो मतलब, अ, जितनी कंप्लेंट है रिसीव मतलब बेसिकली सिटीजन की, उनको रिसीव करने के लिए बेसिकली इसको बनाया गया था। जैसे कि नाम से क्लियर है ये, अ, central information, अ, अ, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, यानी कि जितनी भी इंफॉर्मेशन है ना, अ, जितनी भी इंफॉर्मेशन है जो आप ग-, अ, मतलब सिटीजन के थ्रू जो आप रिसीव करते हैं और उनकी मतलब उनकी कंप्लेंट, बेसिकली इंफॉर्मेशन नहीं, उनकी कंप्लेंट कह सकते हैं, उनकी कंप्लेंट को रिसीव करके और उनको जो है इंफॉर्मेशन को असेस, मतलब उनको इंफॉर्मेशन की असेस देना, उनको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना, ये बेसिकली इसके लिए ही होता है जो बना होता है सीआईसी। अ, तो सीआईसी का तो ये मतलब हो गया कि इसलिए बना हुआ है। और कुछ इसके लिए पेनल्टीज भी वगैरह भी होती हैं, लाइक अगर एप्लीकेशन, अ, रिफ्यूज़ल हो गया, ठीक है, तो उसके लिए मतलब या फिर फॉल्स इन्फॉर्मेशन मिली, डिस्ट्रक्टिव इन्फॉर्मेशन मिली, तो उसके लिए जो पेनल्टी होती है वो लगभग ढाई सौ रुपये की होती है और ये मैक्सिमम जो है वो ढाई हज़ार रुपये तक की हो सकती है। ये कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बताई, आपको इससे ज़्यादा इसमें जानने की ज़रूरत नहीं है, बाकी की चीज़ें जो है वो क्वेश्चन के थ्रू आपकी क्लियर हो जाएंगी। बेसिक जो, अ, मेन मेन चीज़ थी जो इम्पोर्ट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट थी, मैं उसको यहाँ पे इंक्लूड कर दी हूँ। तो चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। वन सेकेंड, क्वेश्चन करने से पहले आ, मैं आंसर को बाद में रिवील करूंगी, उसके पहले अगर आपको अपना इवोल्यूशन करना है, आप देखना चाहते हैं कि आपको यहाँ पे हमारे कुछ 50 या 52 क्वेश्चंस होंगे, इसमें आप देखना चाहते हैं कि आपका इवैल्यूएशन कितना है, तो आप एक बार वीडियो को पॉज करके और आप अपने आंसर को नोट डाउन कर सकते हैं, मार्क कर सकते हैं। देन जब मैं आंसर बताऊंगी तो आप उसको अपना एवेल्यूएट कर सकते हैं। ये एक सिंपल सी प्रोसेस हो सकती है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे तो हमें आंसर बताना ही है, हम यहाँ पे लाइव सेशन तो हमारा हो नहीं रहा। तो चलिए देखते हैं इसको हम, ठीक है। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है हमारी स्क्रीन पे वो है, जो right to information act है वो फोर्स में कब आया था? तो जो right to information act है वो हमारा कब आया था? वो आया था हमारा 12 अक्टूबर 2005 को, जैसा कि हमने अभी पिछली स्लाइड में पढ़ा। तो होप आप सारे लोगों को ये पहले से पता होगा, और नहीं पता होगा तो ये, अ, लेक्चर के थ्रू तो आपको पता चल गया होगा। तो ऐसी कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपकी क्वेश्चन के थ्रू बहुत ईजिली क्लियर हो जाएंगी, और मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा वो कुछ पूछते हैं। अगर हाँ, पर अगर आपको थोड़ा सा कुछ इससे ज़्यादा का जानना है तो आप इसकी वेबसाइट पे जाके कुछ नए अमेंडमेंट कुछ ऐसा हुआ हो तो आप उसको वहाँ से एसेस कर सकते हैं, कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन। बेसिकली एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इतना मोर देन सफिशियंट होगा। फिर सेकेंड क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not come under the definition of information under RTI act 2005। यानी कि कौन सा ऐसा है जो डेफिनेशन दी हुई है, अ, इंफॉर्मेशन की अंडर आरटीआई, उसके अंदर नहीं आता है। तो इसमें जो है ऑप्शन में हमारा क्या दिया हुआ है, लॉग बुक दिया होगा, दिया हुआ है, फाइल नोटिंग है, डेटा मटेरियल है जो इलेक्ट्रिक फॉर्म में होल्ड हो, और सर्कुलर है। तो हमने, अ, इंफॉर्मेशन का वहाँ पे हमने सारा लिस्ट देखा ना, तो उसमें आपको क्या एक चीज़ मिसिंग मिली होगी, वहाँ पे फाइल नोटिंग जैसा जो है कुछ नहीं था, ठीक है। तो वो हमारे इन्फॉर्मे जो डेफिनेशन दी हुई है बेसिकली इन्फॉर्मेशन की, उसमें फाइल नोटिंग जैसा कोई टर्म जो है rti act में नहीं दिया हुआ है। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसके लिए वो हो जाएगा हमारा file noting. Hope it's clear to you. चलिए आगे चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो है the officer designated by a public authority in all administrative unit और office under it to provide information to the citizen requesting for information under the act is known as. यानी कि जो ऑफिसर डेजिग्नेटेड किया गया है पब्लिक अथॉरिटीज के थ्रू, ठीक है, जो एडमिनिस्ट्रेट करता है सारी यूनिट को, तो बेसिकली जो है सिटीजन रिक्वेस्ट करते हैं इंफॉर्मेशन के लिए, तो इस एक्ट के थ्रू कौन सा ऐसा पर्सन है जो रिस्पॉन्सिबल होता है उसके लिए, यहाँ पे वो पूछ रहा है। ऑप्शन में हमें दिया गया है अपीलेट अथॉरिटी, CIC पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर जिसको पीआईओ भी बोलते हैं, और असिस्टेंट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर जिसको एपीआईओ भी बोलते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा पीआईओ होता है वो बेसिकली रिस्पॉन्सिबल होता है इसके लिए। सीआईसी क्या है हमारा, एक इंफॉर्मेशन कमीशन है। इंफॉर्मेशन कमीशन बनाया गया कि जो इंफॉर्मे-, लाइक जो कंप्लेन है वो सिटीजन से हम क्या करें, असेस करें और उसको जो है, अ, कंप्लेंट को रिसीव करें और उनको इन्फॉर्मेशन का असेस दें। तो ये एक कमीशन है। कमीशन के अंदर डिफरेंट डिफरेंट, अ, जो है इन्होंने बॉडी बना रखी है, लाइक डिफरेंट ऑफिसर्स बना रखे हैं कि कौन इस काम को करेगा, कौन इस काम को करेगा। तो बेसिकली जो इन्फॉर्मेशन को देने का काम है बेसिकली सिटीजन के लिए जो, अ, इन्फॉर्मेशन को रिक्वेस्ट करने का काम है वो कौन करता है, वो पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर करता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर 3। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अ, अ, what is the time limit to get the information under RTI Act 2005, यानी कि, अ, जो टाइम, अ, जो है टाइम लिमिट वो कितनी है, अगर हमको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है तो कितना टाइम लिमिट है इंफॉर्मेशन को लेने का। तो इंफॉर्मेशन को लेने का जो टाइम लिमिट है हमने पहले भी अभी पढ़ा, वो है हमारा कितना, 30 डेज का। तो वो आप लोग को अभी क्वेश्चन भी बहुत क्लियर हो रहे होंगे, आप मुझे तो लग रहा है कि आप मतलब सारा सही ही कर रहे होंगे। ठीक है, अगला है हमारा question, uh, which is the sorry what is the time limit to get the information concerning the life and liberty of a person, यानी कि कौन सा ऐसा, अ, मतलब ऐसी कोई, कोई इंफॉर्मेशन हो जिसमें किसी पर्सन के लाइफ और लिबर्टी से रिलेटेड हो, तो उस इंफॉर्मेशन के लिए कितनी टाइम लिमिट, अ, रिक्वायर्ड है, तो वो होती है हमारी 48 आवर्स। विद इन 48 आवर्स अगर ऐसा कोई केस है तो उसमें आपको इन्फॉर्मेशन देनी होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अ, अगला क्वेश्चन है हमारा, if the interest of the third party are involve in information, ठीक है, अगर किसी थर्ड पार्टी का जो है, अ, इन्वॉल्व है कि, मतलब इंफॉर्मेशन शॉर्ट में, तो मैक्सिमम टाइम लिमिट कितनी होती है इंफॉर्मेशन को लेने की। तो उस केस में जो है इंफॉर्मेशन को लेने की जो मैक्सिमम टाइम लिमिट होती है वो होती है हमारी 40 डेज की। अगर मतलब किसी थर्ड पार्टी का उसमें इन्वॉल्व है, third party in the sense कि आपको इन्फॉर्मेशन जहाँ से लेनी थी आपने एग्जैक्टली उस जगह फाइल नहीं किया, तो यहाँ जिस डिपार्टमेंट से लेनी थी, सपोज आपको, अ, होम मिनिस्ट्री से कुछ लेना था, ठीक है, पर आपने उसको दूसरी मिनिस्ट्री में फाइल किया, तो वहाँ से ट्रांसफ़र होने में वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसीजर होगा ना, तो उस केस में जो है हमारा 40 डेज का ये होता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा 40 डेज का। अगला क्वेश्चन है, if the information sought has been supplied by third party और is treated as confidential by third party, the third party must be given a representation before the PIO in reply to the notice issue. ठीक है, इसके लिए अगर वो इंफॉर्मेशन का उनको लगता है कि कुछ ऐसे, अ, लाइक कॉन्फिडेंशियल है, ठीक है, तो उस केस में क्या करना पड़ता है, थर्ड पार्टी को जो है वो देना पड़ता है रिप्रेजेंटेशन पीआईओ के पास। ठीक है, तो इस केस में, अ, जो रिप्लाई उनका आता है उसकी टाइम लिमिट कितनी होती है, तो उसकी टाइम लिमिट जो होती है आपकी वो होती है हमारी 10 डेज की, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, what is the fee for getting information under RTI act. कितनी फीस लगती है जब हम अप्लाई करते हैं एप्लीकेशन फॉर्म की rti act के थ्रू, तो वो हमारी लगती है 10 रुपए। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, first appeal to the first appellate authority can be preferred by the applicant within what day from the expiry of the prescribed time limit और from the receipt of the decision from PIO। यानी कि जो फर्स्ट अपील होती है फर्स्ट अपीलेट जो अथॉरिटी में, तो अप्लीकेशन को कितने, अ, कितने दिन के उसमें प्रेफर किया जाता है, उसकी कितनी एक्सपायरी जो होती है प्रिस्क्राइब टाइम लिमिट, और उसका जो डिसीजन जो लेता है वो कौन लेता है, पीओआई। तो उसका पूछ रहा है कि वो कितना जो है कितने विद इन व्हाट डे, तो इसमें जो डेट होता है वो जो डेट है वो होता है हमारा कितने दिन का, वो होता है हमारा जो है 30 डेज का। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन नंबर 1 है वो करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इतना ही हमारा टाइम लिमिट होता है ना 30 डेज का, ठीक है। उसके बाद हमारा अगला जो क्वेश्चन है वो है कि जो फर्स्ट अपील होती है, ठीक है, first appeal shall be dispose by the first appeal authority, ठीक है, फर्स्ट अपील जो है वो फर्स्ट डिस्पोज की जाती है फर्स्ट अपील अथॉरिटी के within what, within what day from the date of its receipt. यानी कि जब आप रिसीव करते हो, ठीक है, तो उसका जो डेट है within what day we मतलब उस डेट से कितने दिन बाद आप रिसिप्ट ले पाते हो, तो उसके लिए जो हमारा टाइम लिमिट है वो है हमारा कितना, 30 डेज अगेन, ठीक है। तो यहाँ पे बस क्या किया गया है, क्वेश्चन के फॉर्म को चेंज किया गया है, मतलब ले दे के सबका टाइम लिमिट का ही है, और टाइम लिमिट हमने पहले डिस्कस की कि किस किस केस में कितनी है, ठीक है। तो अगर आपको कुछ भी ना समझ में आए क्या पूछ रहा है, तो अगर एक ट्रिक है जिससे अगर आपको लगे कि अगर लिबर्टी और आप किसी मतलब बहुत ही ज़रूरी इमर-, लाइक इमरजेंसी है किसी चीज़, उस केस में ही सिर्फ क्या होता है 48 आवर्स का होता है, और अगर थर्ड पार्टी का बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है तो उस केस में क्या हो सकता है कि 40 डेज। बाकी सारे केस में आपको देखने को मिलेगा कि ये जो लिमिट होती है ये हमारी कितनी होती है, ये हमारी 30 डेज की ही होती है, ठीक है। देन है हमारा, अ, period for disposing first appeal can be expanded by days of 30 day if necessary, ठीक है। अगर नेसेसरी हो तो जो डिस्पोजिंग फर्स्ट अपील है उसको कितने, मतलब वैसे तो 30 डेज होती है बट उसको कितने दिन तक और जो है बढ़ाया जा सकता है अगर मतलब नेसेसरी हो तो उस केस में, तो उस केस में जो है इसको बढ़ाया जा सकता है कब तक, उस केस में इसको 15 डेज का और एक्सटेंशन मिल सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा the long title of RTI, जो लॉन्ग टाइटल है rti act का, seek to promote the following qualities in the working of every public authority, ठीक है। तो बेसिकली बनाया किस लिए गया था, इसके ऑब्जेक्टिव में क्या आएगा, वो था हमारा क्या, ट्रांसपेरेंसी। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा हमारा ट्रांसपेरेंसी। तो जो लॉन्ग टाइटल है RTI act to seek promote the following qualities, कौन सी क्वालिटी को प्रमोट करने के लिए, तो बेसिकली ट्रांसपेरेंसी जो है उसको प्रमोट करने के लिए लाया गया था। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर हमारा वन है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा जो सेकेंड अपील होती है to the Central Information Commission. पहले जो है वो आप किसके, जो डिपार्टमेंट सीनियर ऑफ डिपार्टमेंट को फर्स्ट अपील होती है, दूसरी अपील कहाँ होती है, वो होती है हमारी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन सीआईसी में। The State Information Commission can be preferred by the applicant within what day from the date on which the decision was given or should have be. तो वो कितने, जो सेकेंड अपील होती है वो कितने दिन में दी जा सकती है जिसमें आपका मतलब वो टाइम लिमिट दिया हो, तो वो होती है हमारी लगभग कितने दिन की, वो होती है हमारी 90 डेज की। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन नंबर फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा अपॉइंटमेंट कमेटी जो है, अब appointment committee of Central Chief Information Commission include, जो अपॉइंटमेंट कमेटी होती है सीआईसी की, सेंट्रल चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन की, उसमें क्या कौन क्या क्या इंक्लूडेड होता है, तो उसमें जो है हमारा प्राइम मिनिस्टर इंक्लूडेड होते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन लोकसभा वो भी इंक्लूडेड होते हैं, और वन यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर जो नॉमिनेट किया जाता है प्राइम मिनिस्टर के थ्रू, ये सारे लोग जो हैं उसमें इंक्लूडेड होते हैं। तो एक तो हो गए प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, एक प्राइम मिनिस्टर, दूसरा जो अपोजिशन का लीडर होगा लोकसभा में वो हो गया, और एक कैबिनेट मिनिस्टर जो नॉमिनेट किया जाते हैं प्राइम मिनिस्टर से। तो ये टोटल नंबर्स कितने हो गए, थ्री। ओके, ये भी एक इन्फॉर्मेशन अगर कभी नंबर्स के फॉर्म में पूछे तो वहाँ पे आप थ्री मार्क कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा हमारा option number four, all of the above. ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा consider the following statement about the Right to Information Act 2005 and select one which is not provided for specially exempted. ठीक है, इसमें से कौन सा ऐसा है जिसमें इसको एग्जाम्प्टेड किया गया है बेसिकली आरटीआई 2005 में। ऑप्शन दिया गया it is not applicable in the state of Jammu Kashmir. ठीक है, an applicant making request for information will have to give reason for seeking information, removal of chief information chief information officer. तो जो रिमूवल है चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर का, ऐसा कुछ उसमें नहीं लिखा गया है या फिर दिया गया है। ठीक है, ऐसी इंफॉर्मेशन को जो है वो एग्जाम्प्टेड नहीं किया गया है। ठीक है, अगला है हमारा RTI Act give right to seek information from the following, यानी कि rti act जो है वो राइट देता है किसको, seek information from the following, किस किस कौन कौन सी इंफॉर्मेशन को लेने का, कहाँ कहाँ की। तो जो राइट दिया गया है, ठीक है, वो कौन कौन सी इंफॉर्मेशन को लेने का वो है हमारा यहाँ पे ऑप्शन में दिया गया है private companies, MNC, public authorities. तो बेसिकली यहाँ पे बात किसकी हुई थी, पब्लिक अथॉरिटीज़ की। तो जो इन्फॉर्मेशन जहाँ से हम ले सकते हैं वो कौन सी है हमारी, पब्लिक अथॉरिटीज़। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा central chief information commissioner is appointed by, जो सेंट्रल चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होते हैं वो किसके द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। तो सेंट्रल चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन जो होते हैं वो अपॉइंट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के थ्रू, ठीक है। प्रेसिडेंट जो है C I, central chief information commissioner को जो है अपॉइंट करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अ, जो चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन जिसको हम सी आई सी बोलते हैं, shall be appointed for a term of, वो मतलब कितने जो है कितने साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, या फिर अगर उनकी एज ज़्यादा हो गई है तो वो उसका टेन्योर कितना है, बेसिकली ये पूछ रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा हमारा, अ, जो है फाइव इयर्स या सिक्सटी फाइव ईयर, जो हमारा पहले हो जाए। या तो अगर उनकी एज जो है कम है तो वो पाँच साल के लिए अपॉइंट है। सपोज अगर किसी एक की एज जो है सिक्सटी टू ईयर्स की है और उस टाइम पे उसको अपॉइंट किया गया है एज ए सी आई सी, तो उस केस में क्या होगा कि सिक्सटी फाइव की एज में जाके वो रिटायर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा हमारा option number C, that is five year and sixty five years whichever is earlier. Okay, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन, जो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है उसमें बोला गया है कि जो सेक्शन फोर वन, सॉरी, जो सेक्शन फोर वन बी है और, और सब क्लॉज टेन है rti act का, वो स्टेट करता है that a public authority should publish, मतलब पब्लिक अथॉरिटी को क्या पब्लिश करना चाहिए। तो पब्लिक अथॉरिटी को पब्लिश करने के लिए जो एक्ट जो है वो बोलता है वो है हमारा क्या, उसको पब्लिश करना होता है जो बजट एलोकेट किया गया, ठीक है, ई एजेंसी के ईच एजेंसी में, अ, मतलब एक पर्टिकुलर एजेंसी ने कितनी कितनी चीज़ों के लिए क्या क्या बजट जो है एलोकेट किया, ठीक, जो उसका एक्सपेंडिचर प्रपोज एक्सपेंडिचर कितना है, ठीक है, उसने क्या रिपोर्ट किया डिस्टर्बेंसमेंट में, वो सारा जो है इंफॉर्मेशन वो सारा इसमें इंक्लूड करने की बात की गई है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा ऑल ऑफ द एबव है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, what is the time span mention in the RTI act 2005 for making order for removing difficulties in giving effect of the provision of the RTI act 2005, यानी कि, अ, कितना टाइम स्पेन जो है मेंशन किया गया है rti act में, अगर ऑर्डर को आप बनाते हैं तो उनकी, अ, जो है डिफिकल्टीज को रिमूव करने के लिए और इस प्रोविजन को इफेक्ट में लाने के लिए। तो ये जो है।
ये जो टाइम लिमिट दिया गया था वो था हमारा कितना, 2 years from the commencement of the act, जो दो, दो ईयर तक कमेंसमेंट ऑफ एक्ट में, ठीक है। तो ये एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। अगला क्वेश्चन है हमारा, the second schedule of the RTI act 2005 can be amended by. जो सेकेंड, अ, सेकेंड शेड्यूल जो है हमारा, सेकेंड शेड्यूल है जो rti act का, बेसिकली वो कौन अमेंडमेंट उसका ही कर सकता है, ठीक है। तो जो सेकेंड शेड्यूल है उसकी अमेंडमेंट जो है वो कौन कर सकता है, ऑप्शन में गिवन है हमारा central government, state government, both और नन। तो बेसिकली जो अमेंडमेंट कर सकता है वो है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो अमेंडमेंट कर सकती है rti act में, जो कि हमारा 2019 में इसका अमेंडमेंट भी हुआ था, ठीक है, जिसमें जब से जब ये जम्मू कश्मीर भी इसमें इंक्लूड हो गया, ठीक है। rti act 2005 comes into force after day of its enactment, यानी कि जो इसका इनैक्टमेंट डे था उसके कितने दिन बाद जो है ये फोर्स में आई थी, तो ये आई थी हमारी कब, 120 डेज के बाद, ठीक है। अगर आप देखें तो कभी आया था इसका, ये आया था जून में, और कब ये इन, जब ये फोर्स में कब आई थी, ये आई थी हमारी अक्टूबर में, तो ये लगभग 120 डेज का पीरियड था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा rti act 2005 enacted on, जो rti act है 2005 वो कभी कब इनेक्ट हुआ था, तो वो हमारा इनेक्ट हुआ था 15 ऑफ जून 2005 को, ठीक है। ये हमने पहले भी पढ़ा है, ठीक है, तो इसको इतना ज़्यादा और एलोबरेट करने की जरूरत तो आई थिंक नहीं होगी। अगला क्वेश्चन है हमारा, which section of the RTI act deal with obligation of public authorities, यानी कि कौन सा ऐसा सेक्शन है आरटीआई का जो डील करता है ऑब्लिगेशन ऑफ पब्लिक अथॉरिटीज को। तो इसके लिए जो सेक्शन हमारा डील करता है वो है हमारा सेक्शन कौन सा, सेक्शन जो है हमारा सेक्शन 4 सब क्लॉज ए, ठीक है। यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है वो करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो थर्ड है वो हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, which of which section of the RTI act deal with constitution of central information commission. जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन का जो कॉन्स्टिट्यूशन हुआ था वो बेसिकली कौन सा सेक्शन जो है उसको डील करता है rti act का, तो वो है हमारा सेक्शन 12 और 13 बेसिकली इसके लिए डील करता है। तो वो है हमारा ऑप्शन नंबर 4, जो सेक्शन 12 और 13 वो इसके लिए सही हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, the act expanded to the whole of India except the state of. ये जब बना था उस टाइम पे, उस टाइम के लिए ये जो क्वेश्चन है उस टाइम पे अगर ऐसे पूछ सकते हैं कि जब बना था तो कौन सा स्टेट इससे बाहर था, तो इसका इजी आंसर है कि जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। अभी नहीं है, अभी बाहर नहीं है, पहले था, ठीक है। इस चीज़ को आप, अ, ध्यान में रखना जरूरी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, how much time does A I P O at the most have to forward the RTI application to the public information commission, यानी कि कितने टाइम में जो असिस्टेंट जो होता है पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर उसको कितने, अ, देर में जो है, कितने टाइम लिमिट में उसको इंफॉर्मेशन को भेजना होता है किसके पास, पब्लिक इंफॉर्मेशन कमिश्नर के पास। तो पब्लिक इंफॉर्मेशन कमिश्नर के पास भेजने के लिए जो उसका टाइम लिमिट होता है वो होता है हमारा five days, with in five days उसको जो है भेजना होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, there is an upper limit for the number of P I Os and A P I Os to be appointed by public authority as per the act. यहाँ पे मतलब या कोई मतलब कोई प्रोविजन है क्या कि जिसमें हम मतलब एक अपर लिमिट दिया गया है कि इतने पी आई ओज और इतने ए पी आई ओज को अपॉइंट करेंगे पब्लिक अथॉरिटीज़ में। तो यहाँ पे क्या है, क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? तो नहीं, ये स्टेटमेंट जो है करेक्ट नहीं है। यहाँ पे कोई ऐसा जो है टाइम, अ, सच लिमिट नहीं दिया गया है, कोई ऐसी, ऐसी लिमिट नहीं है यहाँ पे rti act में कि इतने पी आई ओज एंड इतने ए पी आई ओज को हम अपॉइंट कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते हैं, तो ऐसा कोई लिमिट नहीं दिया हुआ है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो हमारा टू होगा वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, अ, जो है right to information include the right to obtaining information in the form of. जो right to information include करता है right to obtaining information in the form of, किस फॉर्म में आप जो है इंफॉर्मेशन को एसेस कर सकते हैं? तो आप जो है, अ, इंफॉर्मेशन को असेस कर सकते हैं डिस्केट के थ्रू, फ्लॉफीज के थ्रू, टेप के थ्रू और यहाँ पे जितने भी, अ, मतलब ऑप्शन है उन सारे के थ्रू आप इसको एसेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर फोर है हमारा वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the preamble urge that revelation of information in actual practices is likely to conflict with. जो प्रियम्बल है वो अर्ज करता है कि जो रिवेलेशन ऑफ इंफॉर्मेशन है, ठीक है, एक्चुअल प्रैक्टिसेस में जिनके साथ कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है वो कौन सी है, उसमें क्या इंक्लूडेड होगा, तो उसमें हमारा इंक्लूडेड होगा जो है अदर पब्लिक इंटरेस्ट की जो इंफॉर्मेशन है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो हमारा थर्ड है वो करेक्ट हो जाएगा। देन अगला क्वेश्चन जो है हमारा, अगला क्वेश्चन है, Uh, the preamble to the RTI Act state that the transparency of information is vital to. जो ट्रांसपेरेंसी है, uh, पब्लिक अथॉरिटीज़ की, ठीक है, इंफॉर्मेशन की, वो किसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है? तो वो ज़रूरी है कि हम जो, अ, the preamble of the RTI, हाँ, जो प्रियम्बल है rti act का वो स्टेट करता है कि transparency of information is vital to. तो जो ट्रांसपेरेंसी ऑफ इंफॉर्मेशन है वो किसके लिए वाइटल है? वो जो करप्शन कंटेन करते हैं उनके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो हमारा टू है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, which section of RTI act deal with exemption from disclosure of information. कौन सा ऐसा जो सेक्शन है जो डील करता है जिसमें कुछ जो इन्फॉर्मेशन हमारी एग्जम्प्टेड है वो कौन से सेक्शन में हमारी रखी हुई है, इस, इस चीज़ को कौन सा सेक्शन इस चीज़ से डील करता है, तो वह है हमारा सेक्शन एट, ठीक है। ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो सेक्शन एट के अंदर आती है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर हमारा वन होगा वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, under which, uh, section A central or state public information officer may reject a request for information where such a request for providing access would involve an infringement of copyright subject. ठीक है, तो किस सेक्शन के थ्रू जो है सेंट्रल और पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर जो है ऐसी इंफॉर्मेशनल रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर सकते हैं, तो वो जो है सेक्शन 9 के थ्रू ऐसे इंफॉर्मेशन को वो रिजेक्ट कर सकते हैं जो कॉपीराइट सब्जेक्ट से रिलेटेड हो। जैसा कि उसमें पहले ही दिया गया था कि जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज से रिलेटेड जो है इंफॉर्मेशन वो उसको एग्जेम्प्टेड किया गया है। तो इसका जो कॉपीराइट सब्जेक्ट है मतलब कि इसमें कौन से ऐसा सेक्शन है जो ये राइट देता है कि आप उसको रिजेक्ट कर सकते हैं अगर कुछ ऐसे जो है इन्फॉर्मेशन मांगी जाए, तो वो जो है सेक्शन 9। ठीक है, अगला है हमारा the definition of information under section two F includes. जो डेफिनेशन है इंफॉर्मेशन की सेक्शन टू एफ में, उसमें क्या क्या इंक्लूड किया गया है, तो उसमें जो रिकॉर्ड है, ओपिनियन है और डॉक्यूमेंट है, ये सारे को ही इंक्लूड किया गया है उसमें। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर 4। ओके, देन हमारा अगला क्वेश्चन है A I P O has to forward the first appeal to. जो ए आई पी ओ है वो जो है फर्स्ट अपील को कहाँ ट्रांसफर करता है, तो जो फर्स्ट अपील होती है वो assistant public information officer has forward first appeal to first appellate authority. तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन नंबर 1 है, सॉरी थर्ड है, फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी, वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा time limit for the disposal of first appeal by the first appellate authority. कितना जो है, अ, टाइम लिमिट है डिस्पोजल, अ, डिस्पोजल का फर्स्ट अपील जो है by the first appellate authority का, तो वो जो है टाइम कितना टाइम है, तो इसमें जो, अ, सॉरी इसमें जो टाइम दिया हुआ है वो है, अ, लाइक यहाँ पे जो हमें दिया हुआ है, अ, इंफॉर्मेशन में ten to fifteen days, thirty to fourteen days, fifteen to sixteen days और सेवेंटी टू नाइनटीन डेज। तो यहाँ पे जो बेसिकली टाइम लिमिट दिया है वो है हमारी कितनी, थर्टी टू फोर्टी डेज, ये जो है हमारा टाइम लिमिट है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है A I P O has to receive the following from the citizen, यानी कि ए आई पी ओ जो है वो क्या रिसीव कर सकता है सिटीजन से, तो ए आई पी ओ जो है वो क्या रिसीव करता है सिटीजन से, वो रिसीव करता है एप्लीकेशन फॉर इंफॉर्मेशन, यानी कि जो एप्लीकेशन वो देते हैं इंफॉर्मेशन के लिए कि उनको इस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, वो रिसीव करता है वो। ठीक है, which section deal with severability of the RTI act, कौन सी जो है, अ, कौन सा सेक्शन है जो सेवरेबिलिटी ऑफ rti act को डील करता है, तो वो है सेक्शन जो 10 है, वो जो है सेवरेबिलिटी ऑफ rti act को इंश्योर करता है या फिर उसको उससे डील करता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन नंबर 3 है दैट इज सेक्शन 10, वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हम्म, हाँ, RTI act is not applicable to, जो rti act है वो किस पे अप्लीकेबल नहीं होता है। तो rti act जो है हमारा वो कहाँ नहीं अप्लीकेबल होता है, वो हमारा जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, उन पे क्या है, उन पे अप्लीकेबल नहीं होता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, हम्म, how many countries in the world have freedom of information legislation और रिजीम, यानी कि कितनी ऐसी कंट्रीज हैं जिनके पास जो है freedom of, <clears throat> freedom of information legislation है, तो वो है ओवर 80 कंट्री जो है वर्ल्ड वाइड, वो ऐसी हैं जिनके पास ये right to information का कुछ ना कुछ रेगुलेशन या फिर एक्ट है उनके यहाँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, which, who receive application under RTI act 2005, यानी कि कौन जो है वो एप्लीकेशन को रिसीव करता है, अ, rti act 2015, 2005 के अंदर। तो जो हमारा, अ, पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर होता है, होता है एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे, ठीक है, वो, और जो असिस्टेंट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर होता है, ये दोनों ही हमारे जो होते हैं वो इंफॉर्मेशन को रिसीव करते हैं as per the RTI act 2005। Okay, अगला क्वेश्चन है an applicant making request for information, जो अप्लीकेंट है वो जो है रिक्वेस्ट जो इन्फॉर्मेशन की वो किसको देता है या फिर उसमें क्या लिखा होता है। तो उसमें जो होता है हमारा, उसमें होता है कि जो अप्लीकेंट जो मेक करे रिक्वेस्ट इन्फॉर्मेशन की वो मतलब री-, ऐसा रीजन दे, अ, इंफॉर्मेशन को अस-, अ, असेस करने का जो मतलब, अ, किसी के पर्सनल डिटेल या फिर, अ, लाइक इंडिया की इंटीग्रिटी और सोवरेंटी से रिलेटेड ना हो। तो यहाँ पे जो ऑप्शन, ऑप्शन नंबर थर्ड है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अ, under the RTI act the language of an application may be in. जो rti act की अगर बात करें तो उस एक्ट के अंदर जो लैंग्वेज है एप्लीकेशन की वो किस में हो सकती है। तो ये जो लैंग्वेज है हमारी वो इंग्लिश भी हो सकती है, हिंदी भी हो सकती है और रीजनल लैंग्वेज में जो उस पर्टिकुलर स्टेट या फिर उस पर्टिकुलर रीजन में ऑफिशियली यूज होती है वो वाली लैंग्वेज भी, वो रीजनल लैंग्वेज भी उसमें आ सकती है। तो यहाँ पे जो हमारे सारे ही ऑप्शन है, लाइक ऑप्शन नंबर जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which was the first country in the world to have enacted a legislation for the providing for citizen RTI, यानी कि कौन सा ऐसा स्टेट है, अ, सॉरी, कौन सा ऐसा कंट्री है वर्ल्ड वाइड जिसने सबसे पहले क्या है, अ, आरटीआई का मतलब इनेक्ट किया, अपने यहाँ लेजिस्लेशन लाया, जिसने मतलब जिससे वो प्रोवाइड कर सके अपने सिटीजन को information related to public authority. तो वो जो फर्स्ट कंट्री है वो थी स्वीडन। स्वीडन ने इसकी शुरुआत की थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो हमारा 1 है वो करेक्ट हो जाएगा। और एक अच्छा इन्फॉर्मेशन है, आप इसको याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, the first Indian state which introduce the law on RTI was, जो पहला स्टेट था इंडिया में वो कौन सा ऐसा स्टेट था पहला जिसने पहले इसको इंट्रोड्यूस किया, तो वो था हमारा तमिलनाडु। तमिलनाडु में जो है सबसे पहले आया था इंडिया में। और अगर वर्ल्ड वाइड बात करें तो कौन सा ऐसा कंट्री था, वो स्वीडन था जिसने इसको लागू किया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, how many type of public authorities are there, कितने टाइप की पब्लिक अथॉरिटीज जो है यहाँ पे हैं लाइक इस एक्ट में, तो यहाँ कितने टाइप की पब्लिक अथॉरिटी है, तो जो एक है हमारी सेंट्रल पब्लिक अथॉरिटी और एक होती है हमारी स्टेट पब्लिक अथॉरिटी, तो इसमें जो है दोनों को इंक्लूड किया गया है, तो यहाँ पे जो बोथ है ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, the time limit specify in RTI act 2005 for the central state information commission to decided and complaint is, कितनी टाइम लिमिट स्पेसिफाई की गई है इसके लिए, तो इसके लिए जो टाइम लिमिट स्पेसिफाई की गई है वो क्या है, वो है हमारा कि बेसिकली जो सेंट्रल और स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन है कि डिसाइड कर पाए कंप्लेंट को, तो बेसिकली उसके लिए कोई टाइम लिमिट रिक्वायर्ड नहीं है और कोई भी टाइम लिमिट इसके लिए स्पेसिफाइड भी नहीं की गई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, first appeal against the decision of PIO can be preferred by, जो फर्स्ट अपील अगर हम बात करें appeal against decision of PIO, यानी कि पीआईओ ने कोई डिसीजन दिया उसके लिए आप अपील जो है वो कहाँ पे प्रेफर कर सकते हैं, वो कौन प्रेफर कर सकता है, तो वो जो अपील है वो कौन प्रेफर करेगा, वो प्रेफर करेगा आपका ये अप्लीकेंट भी कर सकता है, ठीक है, और कोई भी पर्सन जो पब्लिक अथॉरिटी में है वो भी कर सकता है, और कोई भी person outside the public authority, ठीक है, to whom the information pertain, यानी भी इंफॉर्मेशन जिससे रिलेटेड है वो भी जो है कर सकता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर हमारे तीन, तीनों जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर जो हमारा फोर है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, a public information officer, public information officer is liable to be imposed monetary penalty for, अगर जो पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर है वो लाइबल होता है इम्पोज मॉनेटरी पेनाल्टी किस चीज़ के लिए, मॉनेटरी पेनाल्टी इम्पोज करने के लिए, तो अगर जो है हम रिफ्यूज, लाइक रिफ्यूज़ल होता है, refusal to receive an information application, ठीक है, उसको रिसीव करने से इंफॉर्मेशन एप्लीकेशन जो है उसको रिसीव करने से रिफ्यूज़ल देना, या फिर इंफॉर्मेशन को नहीं प्रोवाइड करना within a specified time limit, या फिर इंफॉर्मेशन को जो है डिस्ट्रॉय करना, ये तीनों ही केसेस में जो है पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर जो है liable to impose monetary penalty, ठीक है, इन सारी चीज़ों के लिए उसको मॉनेटरी पेनाल्टी देनी दी जा सकती है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारा time limit for filing appeal by a requester under sub section one of section nineteen is, यानी कि अगर कोई इंसान कोई भी है जो रिक्वेस्ट करता है, कोई अपनी अपील को फाइल करता है sub section one of section nineteen में, तो उसके लिए क्या प्रोसीजर है। तो उसमें क्या होता है कि अगर कोई सेक्शन सब सेक्शन 19 के सब सेक्शन 1 के थ्रू अगर कोई इंफॉर्मेशन करता है तो 30 days from the receipt of PIO उसमें डिसीजन आ जाता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर हमारा टू है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है how many schedule does the RTI act have, यानी कि आरटीआई जो एक्ट है उसमें कितने जो शेड्यूल दिए हुए हैं। तो rti act में जो है हमारे शेड्यूल का जो नंबर है वो है हमारे दो, ठीक है, दो शेड्यूल है हमारे rti act में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the second schedule of the RTI act 2005 list, यानी कि जो सेकेंड एक्ट है, सेकेंड शेड्यूल है बेसिकली rti act का, उसमें क्या आता है, तो उसमें जो है हमारा the intelligence and security organisation establish by the central government that are exempted from the purview of the RTI act, यानी कि कौन कौन से जो है ऐसे इंफॉर्मेशन है जो उनको एग्जम्प्टेड किया गया है, उसके बारे में जो सेकेंड शेड्यूल है वो बात करता है। तो ये थे हमारे आज के जो है टॉप ट्वेंटी फिफ्टी टू क्वेश्चंस और कुछ बेसिक डिटेल्स जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थी वो हमने आप तक पहुंचाने की कोशिश की। अगर आपको हमारा ये सेशन पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, जिससे वो भी इस इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट कर पाएँ, ठीक है। कोई भी अपना सजेशन हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। Thank you so much.